नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से studyservice के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो कल जो है वो हिमाचल प्रदेश का मंत्रिमंडल की एक बैठक हुई और इसमें जो है वो एक कुछ महत्वपूर्ण जो है वो निर्णय लिए गए जो कि आपके टीचिंग भर्ती से रिलेटेड जो है वो बताया गया है कि अब जो है वो हिमाचल सरकार जो है वो एक साल के लिए प्रदेश के अंदर जो है वो जो हमारे स्कूल हैं और कॉलेजेस हैं, उन सभी में गेस्ट टीचर की जो है वो भर्ती करेगा और इन टीचरों को जो है वो पीरियड के हिसाब से मतलब कि पर पीरियड जो है वो सैलरी दी जाएगी और टोटल नंबर ऑफ़ 2600 पोस्ट जो है वो इसमें फिल करेगा। और स्पेशली इन्होंने जो ये फैसला लिया है, जो आपके दुर्गम क्षेत्र है, जहाँ पे जो है वो हार्ड एरियाज़ जिनको हम बोल सकते हैं, वहाँ पे जो है वो इन शिक्षकों की जो है वो भर्ती की जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जो है वो डिटेल में बात करेंगे कि कैसे जो है वो वो पोस्ट को जो है वो फिल करेंगे, क्या प्रोसेस रहेंगे और किस तरह से उनको जो है वो सैलरी वगैरह जो है वो प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो वीडियो के अंत तक जो है वो आप बने रहें और एक एक चीज़ को मैं आपके साथ जो है वो क्लैरिफाई करूँगा कि कैसे जो है वो कितनी नंबर ऑफ़ पोस्ट जो है वो ये लोग फिल करेंगे और साथ में और भी डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जो है वो पोस्टें निकाली गई है, जिसमें आपका पटवारी की भर्ती के ऊपर भी बात की है और बाकी अदर फ़ील्ड के अंदर भी जो है वो अलग अलग पोस्टें जो है वो आपकी निकाली गई है। उनको जो है वो निकालने का मतलब ये है कि मंजूरी जो है वो एक तरह से दी गई है। ये शिक्षा भर्ती का मुद्दा जो है वो काफ़ी टाइम से जो है वो विधानसभा की बात करें या फिर कभी फाइनेंस के पास जो है वो फ़ाइल जाती थी और फाइनली इन्होंने एक जो है वो निर्णय लिया है जिसमें पीरियड के बेसिस पे। तो चलिए डिटेल में देखते हैं कि क्या क्या प्रोसेस जो है वो ये इसमें जो है वो चलाएँगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँ तो गेस्ट फैकल्टी के अंदर जो है वो नंबर ऑफ़ पोस्ट की बात करूँ तो जो आपके जेबीटी के टीचर रहेंगे, जेबीटी मतलब जूनियर बेसिक टीचर्स जो है हम जिनकी बात करते हैं तो इनकी जो नंबरिंग है, नंबरिंग का मतलब क्या है, इसमें जो है वो लगभग 1600 पोस्टें जो है वो आपकी फिल की जाएगी। साथ ही अगर मैं बात करूँ टीजीटी और पीजीटी के अलावा कॉलेज कैडर की, ठीक है, कॉलेज कैडर की बात करें तो इसमें नंबर ऑफ़ पोस्ट जो आपकी 1000 के करीब जो है वो फिल की जाएगी। तो इस तरह से जो है वो प्रोसेस रहेगा। अब मैं आपको बता दूँ कि सैलरी का प्रोसेस क्या बताया है इन्होंने। इन्होंने कहा है कि जो ये जेबीटी या फिर जूनियर जो टीजीटी वाले हैं उनको 200 से लेकर 250 तक जो है वो पर पीरियड जो है वो दिए जाएँगे। याद रखना आपने जो ये सैलरी है पर पीरियड की मैं बात कर रहा हूँ, अगर मंथली कैलकुलेट किया जाए तो अराउंड फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव डेज़ का जो है वो फिफ्टीन थाउज़ेंड के करीब जो है वो आपकी सैलरी बन सकती है। और इन केस अगर हम पीजीटी और टीजीटी की बात करें तो इन्होंने कहा है कि 300 टू 350 जो है वो आप क्या देंगे, पर पीरियड जो है वो उनको सैलरी जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इतनी बात तो क्लियर होगी, लेकिन बहुत सारे बच्चों को डाउट है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, किस तरह से ये भर्तियाँ की जाएगी, क्या मेरिट बेस पे होंगी या फिर क्या प्रोसेस रहेगा। तो हम देखते हैं कि इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस तरह से है। तो सबसे पहले इन्होंने एक क्राइटेरिया दिया है कि मिनिमम आपके पास जो है वो 75 परसेंट जो है वो आपके मार्क्स होने चाहिए और जो जेबीटी है उसके लिए उसके लिए जो आपका टेट होता है, टेट यानी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है, उसमें जो आपके मार्क्स आने चाहिए वो लगभग 65 परसेंट। अगर रफली आइडिया लगाया जाए तो 150 में से आउट ऑफ़ आपके जो है वो लगभग लगभग जो है वो 90 हंड्रेड के करीब जो है वो मार्क्स होने चाहिए, तब जाके जो है वो आप इसके लिए जो है वो एलिजिबल है। बेसिक क्राइटेरिया है, अभी ऑफिशियली एडवर्टाइजमेंट या फिर वो सब चीजें नहीं आई है, बट स्टिल जो जो बातें इन्होंने कही है और जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो मेरिट बेस पे होगा। ये चीज आपने ध्यान रखना है कि जो आपकी प्लस टू है या फिर बेसिक एजुकेशन जो आप करेंगे उसमें 75 परसेंट का क्राइटेरिया होना चाहिए। और दूसरी चीज क्या है कि आपको जो है वो जेबीटी टेट में 50 65 परसेंट जो है वो आने चाहिए। दूसरी बात ये है कि सिलेक्शन जो है वो मेरिट बेस पे होगी, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। और एक और इम्पोर्टेंट बात इन्होंने कर रखी है कि पर डे आपके जो है वो मैक्सिमम कितनी चार क्लासेस जो है वो प्रोवाइड करवाएँगे, ठीक है। पर डे जो है वो ज्यादा से ज्यादा एक टीचर की जो है वो चार क्लासेस होंगी, ये भी इन्होंने जो है वो क्राइटेरिया और कंडीशन जो है वो दे रखी है। तो आपको होपफुली जो है वो selection process, number of post, वो सब चीजें जो है वो क्लियर हुई होगी। इसके अलावा और भी हम देखें तो इन्होंने जो है वो अदर अलग-अलग, जैसे आपका जो है वो इलेक्ट्रिशियन या फिर जो है वो प्लम्बर फिटर की फील्ड में या फिर अदर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में 132 पोस्ट जो है वो फिल करने की बात की है, उनको भी मंजूरी एक तरह से मिल गई है। और सबसे बड़ी बात जो आपकी पटवारी भर्ती है, जिसका भी आप लगातार जो है वो न्यूज़पेपर की बात करें या फिर खबरों में बहुत ज़्यादा जो है वो फैला हुआ था कि पटवारी की भर्ती का क्या होगा, तो मैं आपको बता दूँ कि पटवारी भर्ती 2024 के लिए जो है वो मंजूरी जो है वो इन्होंने इसको भी दे दी है और नंबर ऑफ पोस्ट है हमारे पास 874। लेकिन इन्होंने एक बात जो है वो यहाँ पे मेंशन की है कि इस बार जो पटवारी की भर्ती होनी है वो जिला कैडर पे होनी है। इससे पहले जो भर्ती होती थी वो आपकी जो है वो स्टेट राज्य के बेस पे होती थी, इस बार जो है वो जिला कैडर पे जो है वो आपकी भर्ती करवाई जाएगी। तो इस तरह से जो है वो सारा प्रोसेस है। और बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि किस तरह का सिलेक्शन होगा, क्या-क्या चीज़ें रहेगी। तो ये छोटा सा एक मैसेज था, आप लोगों के साथ शेयर करना था। होपफुली आप सभी को वीडियो जो है वो अच्छा लगा है। अगर आपको अच्छा लगता है, चीज़ें जो है वो हेल्पफुल लगती है और किसी का कोई क्वेश्चन होगा, कोई क्वेरी होगी तो आप जो है वो कमेंट बॉक्स में अपना मैसेज, क्वेरी जो है वो पोस्ट कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट नोटिस के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच और इसी तरह से जो है वो study service के साथ जो है वो बने रहें। लास्ट वीक से जो है वो हमारे हमें जो है वो आप लोगों ने भरपूर सपोर्ट किया है, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप आ, आगे भी आप लोग जो है वो इसी तरह से study service के साथ बने रहेंगे। तो अगर जिन्होंने चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और आगे की चीज़ों के लिए जो है आप हमारे साथ बने रहें। और फिर भी कोर्स के रिगार्डिंग अगर किसी की कोई क्वेरी रहती है तो मैं आपको बता दूं कि सेवन फाइव हमारा जो ऑफिशियल नंबर है seven five nine one zero four six six double zero, इस पे आप जो है वो कांटेक्ट कर सकते हैं। यही हमारा जो है वो एकमात्र ऑफिशियल नंबर है। आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए या फिर अदर जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो आप बात कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।